सो हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं आज HINDALCO INDUSTRIES में गिरावट देखने को मिल रही है। करीबन सेवन परसेंट की गिरावट यहाँ पर देखने को मिल रही है। सो गाइज, इसके पीछे का रीज़न बताती हूँ मैं। यहाँ पर आप देखेंगे एक न्यूज़ के चलते इस शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ पर ये जो न्यूज़ है इनकी एक सब्सिडरी है, यहाँ पर इन्होंने बताया इनकी एक सब्सिडरी है, तो इन्होंने बताया है 18% फॉल देखने को मिल रहा है इनकी नेट इनकम में सितंबर क्वार्टर 2025 में। मतलब यहाँ पर इनका 128 मिलियन ये डॉलर में है, क्योंकि यूएस बेस्ड इनकी एक सब्सिडरी है, तो उनका जो नेट प्रॉफिट है इस टाइम पे डिक्रीज़ हो रहा है, जिस कारण यहाँ पर इस शेयर में इम्पैक्ट देखने को मिला है। और अभी इसके क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस होने वाले हैं, आज तो नहीं है बट यहाँ पर जल्द ही इसके क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस होंगे इलेवेंथ ऑफ नवंबर को, तो जिसके कारण यहाँ पर इस शेयर में गिरावट देखने को मिल रही है। पॉसिबिलिटी है कि शेयर के जो रिजल्ट है, क्वार्टर टू के रिजल्ट है, उसमें भी कुछ इम्पैक्ट देखने को मिल सकता है, मे बी नेगेटिव इम्पैक्ट यहाँ पर थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है, तो जिसके चलते यहाँ पर इस शेयर में आज गिरावट देखने को मिली है, क्योंकि इनका जो सब्सिडरी है उसने खुद प्रॉफिट यहाँ पर नेट प्रॉफिट जो है डिक्लाइन यहाँ पर बताया है। बाकी आप देखेंगे सेवन परसेंट के अराउंड गिरावट देखने को मिल रही है और वन वीक में यहाँ पे भी गिरावट ही रही है। आगे बताती हूँ मैं क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है, चार्ट पर बताएंगे आपको आगे। पहले यहाँ पर देख लीजिए क्या क्या इसके प्रीवियसली रिटर्न्स रहे हैं। सो वन मंथ में भी नेगेटिव रिटर्न्स हो, हो रहे हैं। वन ईयर में देखा जाए तो ठीक ठाक रिटर्न्स हैं thirty seven percent, and three year में यहाँ पे भी ठीक ठाक ही रिटर्न्स हैं। फाइव ईयर में आप देखेंगे फाइव ईयर में भी सही रिटर्न्स नज़र आ रहे हैं two hundred twenty six percent, and all time में यहाँ पे भी ठीक ठाक रिटर्न्स हैं eleven hundred twenty eight percent almost. So returns जो हैं ठीक ठाक नज़र आ रहे हैं इस शेयर के। बाकी चलिए डायरेक्टली चलते हैं सपोर्ट रेजिस्टेंस की बात करते हैं, बट उससे भी पहले आप लोग हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इन डिस्क्रिप्शन। यहाँ पर हमने दिया था इंडिगो पेंट्स का स्टॉक और आप देखेंगे इसके ऑल टारगेट डन हो चुके हैं। चलिए यहाँ पे HINDALCO INDUSTRIES के बारे में बात करते हैं। सो ये मैं आपको मिड टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से बता रही हूँ। यहाँ पर जो इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है ये सिक्स हंड्रेड फिफ्टी टू रुपीज़ के अराउंड नज़र आ रहा है फ़िलहाल। अभी ये सिक्स हंड्रेड फिफ्टी सेवन के अराउंड चल रहा है, तो वेट कीजिए इस स्टॉक में। ये वीकली टाइम फ्रेम में आपको बता रही हूँ मैं, न्यूज़ के कारण आज इम्पैक्ट देखने को मिला है, नेगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिला है।
तो अभी 652 इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है and then second support 608 rupees के अराउंड रहने वाला है। सो वेट कीजिए इस स्टॉक में। बाकी रेजिस्टेंस लेवल की बात करें यहाँ पर 716 के अराउंड एक रेजिस्टेंस है, अगर इसके अबाव सस्टेन करता है तो 760 के अराउंड जाता हुआ दिख सकता है। वैसे 764 के अबाव सस्टेन करेगा तो तब एक अच्छा ब्रेकआउट हम कंसिडर कर सकते हैं। 764 के अबाव अगर जाता है, एक क्लोजिंग कैंडल देता है ऑन वीकली टाइम फ्रेम, तब अच्छा खासा अप ट्रेंड मूवमेंट दिखा सकता है। सो फिलहाल के लिए वेट कीजिए इस स्टॉक में एंड आई होप आपको ये वीडियो समझ आई होगी। Thanks for watching this video.